भी कैंडिडेट जिनका कल है या जिनका आने वाले दिनों में है, ठीक है? और एक बात और बता रही हूँ कि आप लोग ये जो मटेरियल है, ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं लाइक जैसे रिसर्च प्रपोजल पीपीटी है ना, ये आपके पास बना होना चाहिए, सात, पाँच या सात छः से पेज ज़्यादा नहीं होना चाहिए। सिनॉप्सिस की हार्ड कॉपी मतलब सिनॉप्सिस की हार्ड कॉपी मतलब प्रिंट आउट जो भी आपने सिनॉप्सिस बनाया होगा उसका प्रिंट आउट निकलवाना, ये सब मैंने बता दिया है, ठीक है। डोमिसाइल डोमिसाइल इसलिए ज़रूरी है, यदि आप एस सी एस टी या ओ बी सी हैं जो कि आरक्षण का लाभ लेना चाहते हैं, तो आप यदि आप डोमिसाइल होगा आपके पास सर्टिफिकेट, तभी आप आरक्षण का लाभ ले सकते हैं। यदि आप अदर स्टेट से हैं और आप एस सी एस टी या ओ बी सी मतलब आपको, आप चाह रहे हैं कि आपको फ़ायदा मिल जाए तो नहीं मिल पाएगा, आप यू आर में ही कंसीडर किए जाएंगे, ठीक है। तो कास्ट सर्टिफिकेट लगाएंगे, साथ ही साथ में डोमिसाइल लगाएंगे। आधार कार्ड की आपको फ़ोटोकॉपी लगानी होगी, ठीक है, और सेल्फ अटेस्टेड भी करना होगा, तो लेकिन जब मैम बोलेंगी तभी सभी डॉक्यूमेंट्स के आपको सेल्फ अटेस्टेड करना होगा, ठीक है ना। सिनॉप्सिस के में अपना नेम और डाली देना और अपना डिपार्टमेंट डाल देना, ठीक है, डिपार्टमेंट मतलब सब्जेक्ट डाल देना। और स्कोर कार्ड जो कि मैंने बता दिया है कि कैसे आपको डाउनलोड करना है, पीएचडी एंट्रेंस एग्ज़ाम का रिज़ल्ट कैसे डाउनलोड करना है, और अदर डॉक्यूमेंट जो कि अदर डॉक्यूमेंट्स मैंने इसकी वीडियो बना दी है। अब प्लीज़ ये मत बोलना कि मैम मुझे नहीं पता, मतलब आपको नहीं पता कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। यदि आपको jio academy के वीडियोस नहीं देखना है डॉक्यूमेंट्स के, तो आप चाहो तो बरकतुल्लाह यूनिवर्सिटी के साइट में भी जा कर के देख सकते हो, ठीक है, ईजिली दिख जाएगा। और यही है कि आप अपना हंड्रेड परसेंट देना, आप ये कोशिश करना इस बार आपका सिलेक्शन हो ही जाना चाहिए, क्योंकि अब दिनों दिन कंपटीशन बढ़ता जा रहा है, है ना, बेरोजगारी भी बढ़ती जा रही है, तो कहीं ना कहीं आप यदि आपकी पीएचडी हो जाएगी तो एटलीस्ट आप कॉलेज में पढ़ा पाओगे थोड़ा सा अच्छी सैलरी के साथ, और थोड़ा सुकून भी रहता है, कॉलेज में पढ़ाना सुकून भी रहता है, भले ही थोड़े पैसे कम मिलते हैं लेकिन सुकून रहता है, ठीक है। और खासकर गर्ल्स के लिए बहुत बेनिफिट है ये। दूसरी बात ये है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी कब क्या हो जाए, जैसे कुछ बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो कि कॉलेज में पढ़ाते हैं, अभी वो सिर्फ एम फिल हैं और न्यू एजुकेशन पॉलिसी ने एम फिल पूरा ख़त्म कर दिया है, है ना। अब आने वाले दिनों में यूजीसी के क्या नियम नॉर्म्स होते हैं, क्या नियम बनाती है, कुछ पता नहीं, इसलिए पीएचडी कर ही लीजिए आप लोग, है ना। आप ये कोशिश करना कि एक सीट मिल ही जाए आपको, तभी तो ये लगेगा कि हाँ हमने आपने मेहनत करी है, ठीक है। घबराना नहीं और टाइम से पहले पहुंच पहुंच जाना, मतलब जैसे टेन थर्टी का टाइम दिया गया है तो थोड़ा पंद्रह मिनट पहले पहुंच जाना, लोगों से इंटरेक्शन कर लेना, जिससे हेजिटेशन ख़त्म हो जाएगी आपकी, थोड़ा घुल मिल जाओगे ना तो वहाँ थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है। यदि आप लेट जाते हो ना तो समझ में आता कि क्या हुआ क्या नहीं हो रहा है, मतलब आप थोड़ा सा ना एक शौक शौक लग जाता है कि यार कैसे क्या करना है। और एक बात और बता रही हूँ, स्पष्ट रूप से सभी को बता रही हूँ, मेरा इस एग्ज़ाम से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है ना, जो कि आपको सभी को पता होना चाहिए।
और और क्या बताया है मैंने कि सब कुछ भूल जाना, बस अपना टॉपिक अच्छे से रखना, प्रेजेंट प्रेजेंटेशन अच्छे से देना और jio academy का नाम roshan Krna। <laughs> मतलब अपना नाम roshan Krna। आप यही देखना कि आपको jio academy वाली मैडम की बात याद रखनी है कि आपको सिलेक्शन लेके आना है, तभी तो मुझे अच्छा लगेगा कि मैंने आप लोगों की हेल्प करी और आप लोग, आप लोगों का सिलेक्शन हो गया। मैं इसलिए चाह रही हूँ आप लोग को सिलेक्शन क्योंकि कहीं ना कहीं एक तरह का आपको प्लस पॉइंट रहेगा, खासकर गर्ल्स के लिए। बॉयज़ का यही कि बॉयज़ कहीं भी जॉब कर लेते हैं, प्राइवेट जॉब मतलब किसी कंपनी में जॉब कर लेते हैं, लेकिन लेकिन गर्ल्स के लिए आ, मतलब पेरेंट्स भी अलाउ नहीं करते कि कंपनी में जॉब करे, है ना, यहाँ से वहाँ वो हो, माइग्रेट हो, है ना। वो आफ्टर मैरिज भी जो है किसी कॉलेज में भी अप्लाई कर पाएँगी यदि आप पीएचडी हैं तो, है ना। तो मतलब माइग्रेशन में भी कोई दिक्कत नहीं होती। आप जैसे आप माइग्रेट हो रहे हैं, जैसे आप वहाँ जा रहे हो, मान लो आप एमपी से हो, आप यूपी में जा रहे हो, ठीक है ना, तो कोई ना कोई कॉलेज मिल जाएगा पढ़ाने के लिए। तो यही है कि कोशिश यही करना इस बार मिलना चाहिए। और मोनिका और वर्षा और मीना जी और भी बहुत सारे जो स्टार्टिंग से ऐड हैं हमारे jio academy में, उनको तो सिलेक्शन लेके आना ही आना है, और जो अभी नए हैं उनको भी सिलेक्शन पाना ही। मतलब मैं ये चाहती हूँ कि कम से कम मेरे इस ग्रुप में जितने भी लोग जुड़े हुए हैं उनमें से सभी का सिलेक्शन होना चाहिए, है ना। मेरी विश रहेगी आप लोग के लिए कि भगवान से कि आप लोग का सिलेक्शन हो ही जाए, ठीक है। और बेस्ट ऑफ लक।